नमस्कार, बहुत स्वागत है आज का खास कार्यक्रम देख रहे हैं ज्योतिष दिशा सत्य की राह। मैं हूं आपके साथ आपका astrofriend santosh santoshi. आज 14 अप्रैल है, भारत रत्न डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की आज जयंती है और उन्होंने भारत का संविधान बनाया था। उनके हम सब आभारी हैं, कृतज्ञ हैं। उनको ऐसे पावन अवसर पर सादर नमन करते हैं। यह हमारे देश का गौरव है, उनका व्यक्तित्व अनुकरणीय रहा है, जिन्होंने अपने ज्ञान से एक ऐसा संविधान बनाया है जो अब तक अक्षरशः पालन किया जा रहा है। तो ऐसी महान विभूति को बारंबार नमन है, बारंबार प्रणाम है। चर्चा करेंगे आज के पूरे दिन के हाल का। और आज और अभी आप हमसे जयपुर में मुलाकात कर सकते हैं। जयपुर में मिलने के लिए कार्यालय के दिए गए number nine nine one zero two nine one eight five zero पर आप व्हाट्सएप करिए और मिलने का समय सुनिश्चित करें। आइए शुरुआत करते हैं आज के ज्योतिष दिशा का।
नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति ज्योतिष दिशा सत्य की राह।
सबसे पहले जानते हैं आज का पंचांग। वैशाख माह कृष्ण पक्ष नवमी तिथि है आज। चंद्रमा मकर राशि में, नक्षत्र उत्तराषाढ़ रहेगा सुबह नौ बजकर चौदह मिनट तक। इसके बाद श्रवण उत्तराषाढ़ अर्थात सूर्य और श्रवण अर्थात चंद्रमा। योग रहेगा सिद्ध, तदनुसार दिनांक 14 अप्रैल दिन शुक्रवार। शुक्रवार को राहु काल का समय सुबह साढ़े दस से लेकर के बारह बजे तक और गुलिक काल का समय सुबह साढ़े सात से नौ बजे तक। राहु काल आप परहेज करें और गुलिक काल को आप कंसीडर कर सकते हैं। मेष से लेकर मीन तक अब आइए जानते हैं आज के पूरे दिन का हाल अर्थात आज की दिव्य भविष्यवाणी। मेष राशि, पढ़ाई में किसी तरह की रुकावट परेशानी नहीं आएगी। आज शिक्षा बहुत निर्विवाद रूप से चलेगी। मेहनत के साथ शिक्षा में लगिए। व्यापार के लिए थोड़ा सा आज मामला आपके हाथ से बाहर जाएगा। बिजनेस की स्थिति बहुत अच्छी नहीं है। कई प्रकार की स्थितियां आज बिजनेस के लिए मामला आपके हाथ से बाहर जाएगा। प्राइवेट सेक्टर बहुत अनुकूल है, हर कदम पर शुभता मिलेगी। सरकारी क्षेत्र में कुछ तनाव हो सकता है। दाम्पत्य जीवन अनुकूल रहेगा, पत्नी का साथ मिलेगा, एक दूसरे को सपोर्ट करेंगे। लव लाइफ में कुछ मुश्किलें आ रही हैं जिस पर आपको फोकस करना होगा। स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो आज मेष राशि वालों को घुटने की तकलीफ हो सकती है। उपाय क्या करना चाहिए आज भैया आपको? आज सूर्यदेव को देखते हुए स्नान के बाद रिंग फिंगर से घी का छिड़काव कर दीजिएगा, आपके लिए शुभ होगा। शुभ रंग आपके लिए आज पीला, भाग्य प्रतिशत बावन।
वृषभ राशि, मानसिक शांति मिलेगी, लिहाजा पढ़ाई हो जाएगी। शिक्षा में किसी तरह का दोष नहीं है। पढ़ाई के लिए एक अलग जोन आप टच करेंगे। व्यापार में कुछ उठापटक होगा। बिजनेस की स्थिति थोड़ी सी आज डामाडोल है। प्राइवेट सेक्टर में कुछ बड़ा कर रहे हैं। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए बहुत अनुकूल रहेगा। सरकारी क्षेत्र की स्थिति में थोड़ा बहुत उठापटक हो सकता है। दाम्पत्य जीवन बहुत बेहतर है, परिणाम अच्छा रहेगा। लव लाइफ की स्थिति को आज संवारने का प्रयास करें अपने हाथों से, सब कुछ आपके लिए बेहतर हो जाएगा। स्वास्थ्य के मामले में आज लीवर और किडनी की समस्या दिखाई देती है। क्या उपाय करना चाहिए? ओम अंग अंगारकाय नमः, ये आज के लिए आपका उपाय है वृषभ वालों के लिए। शुभ रंग आपके लिए आज सफेद, भाग्य प्रतिशत अट्ठावन। मिथुन राशि, दिनांक 14 अप्रैल। पढ़ाई में आज कुछ बड़ा करने जा रहे हैं। शिक्षा की स्थिति बहुत बेहतर है। व्यापार में कुछ रुकावट हो सकता है, दोपहर तक संयम रखें, बड़े रिस्क टाल दीजिएगा। प्राइवेट सेक्टर में जॉब करते हैं तो नई नौकरी की प्रयास अभी ना करें। आपके हाथों से बहुत सारी चीज़ें निकल रही हैं। सरकारी क्षेत्र में कुछ अच्छा हो रहा है, किसी तरह की समस्या नहीं आएगी। दाम्पत्य जीवन में परेशानियां बढ़ सकती हैं। लव लाइफ कुछ बेहतर अनुकूलता दिखाएगा। आज का दिन आपके लिए अनुकूल हो रहा है। स्वास्थ्य के मामले में मिथुन राशि वालों को आज जुकाम की शिकायत रहेगी। माइग्रेन की समस्या हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए अगर आपकी राशि मिथुन है? आज मिथुन राशि वाले अपने हाथों से गुलाब जल अपने ऊपर छिड़काव कर ले स्नान के बाद। शुभ रंग आपके लिए गुलाबी, भाग्य प्रतिशत बासठ। कर्क राशि, समय बेहतर है, आपके लिए किसी तरह की समस्या नहीं है। पढ़ाई हो जाएगी। व्यापार अच्छा चल रहा है, रुकावटों से बाहर निकलेंगे। प्राइवेट सेक्टर में जॉब करते हैं तो आज वाहन के लिए प्रयास करिए, वाहन बदल सकते हैं। नौकरी में किसी तरह की समस्या नहीं आएगी। सरकारी क्षेत्र की स्थिति को सुधारने का प्रयास करिए। दाम्पत्य जीवन बहुत अनुकूल है, पत्नी का खूब साथ मिलेगा। लव लाइफ में कुछ मामले आपके हाथ से बाहर जा रहे हैं। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन बैक की प्रॉब्लम और लीवर की प्रॉब्लम हो सकती है। क्या प्रयोग करना चाहिए? कर्क वालों को आज माँ दुर्गा का ध्यान करना है। ओम दुम दुर्गायै नमः, ग्यारह बार इसका जाप करिएगा। शुभ रंग आपके लिए आज स्लेटी, भाग्य प्रतिशत बावन।
सिंह राशि, दिनांक 14 अप्रैल। पढ़ाई तो कर ही रहे हैं, जिसमें आपको लाभ भी हो रहा है। व्यापार की स्थिति थोड़ी सी डामाडोल होगी। प्राइवेट सेक्टर कुछ बेहतर अनुकूलता दिखाएगा। सरकारी क्षेत्र को संभालने का प्रयास करें। दाम्पत्य जीवन गजब का है। पत्नी का साथ आपके साथ बना हुआ है। लव लाइफ में मुश्किलें आ रही हैं। स्वास्थ्य के मामले में आज सांस की दिक्कत और लीवर की प्रॉब्लम हो सकती है। आज का दिन सिंह राशि वालों को क्या उपाय करना चाहिए? ओम गंग गणपतये नमः का ग्यारह बार जाप करिएगा। शुभ रंग आपके लिए आज केसरिया, भाग्य प्रतिशत छप्पन। कन्या राशि, दिनांक 14 अप्रैल। पढ़ाई में आज लग जाएंगे आप और लगने का अनुकूल परिणाम दिखेगा। शिक्षा में किसी तरह का दोष नहीं है। व्यापार बहुत बेहतर है। बिजनेस में कुछ बड़ा हो रहा है। प्राइवेट सेक्टर को आज संभालने का प्रयास करिए। प्राइवेट सेक्टर आप पर आज मेहरबान है। सरकारी क्षेत्र की स्थिति में थोड़ा बहुत नुकसान हो सकता है। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा। पत्नी और बच्चों के बीच तालमेल अच्छा सेट हो जाएगा। लव लाइफ में कुछ मुश्किलें थीं जिस पर आपको ध्यान देना होगा। स्वास्थ्य के मामले में आज कन्या राशि वालों को डाइजेशन की समस्या हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए? प्रयोग के तौर पर आज अपने हाथों से किसी ज़रूरतमंद को कुछ खाने के लिए देना शुभ होगा। शुभ रंग आपके लिए आज बादामी, भाग्य प्रतिशत छप्पन। तुला राशि, दिनांक 14 अप्रैल, दिन शुक्रवार। शिक्षा की स्थिति को आज संवारा जा सकता है। पढ़ाई बहुत अनुकूल है, कहीं रुकावट नहीं है। व्यापार बेहतरीन, बिजनेस में कुछ बड़े फैसले। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए संभलने का समय है। प्राइवेट सेक्टर में समस्याएं आ सकती हैं। सरकारी क्षेत्र में कुछ उठापटक हो सकता है। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा। पत्नी और बच्चों के बीच तालमेल अच्छा बैठेगा। लव लाइफ में मुश्किलें आ सकती हैं। स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो आज पेट और किडनी की समस्या रहेगी। क्या उपाय करना चाहिए अगर आपकी राशि तुला है? अपने हाथों से शिवलिंग पर शहद का अभिषेक कर दीजिए। शुभ रंग आपके लिए आज केसरिया, भाग्य प्रतिशत उनसठ, फिफ्टी नाइन। वृश्चिक राशि, अनुकूल स्थितियां आपके साथ चल रही हैं। पढ़ाई खूब गजब की करेंगे आप। व्यापार में कुछ उठापटक होगा तो बड़े रिस्क टाल दीजिएगा। निवेश नहीं करना है। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए आज मेहरबान है, अवसर अच्छे दे रहा है। सरकारी क्षेत्र में सुधार के समय आ चुके हैं। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पत्नी का साथ रहेगा, सपोर्ट मिलेगा। लव लाइफ में मामला आपके हाथ से बाहर जा सकता है। स्वास्थ्य के मामले में आज कमर दर्द की शिकायत रहेगी, घुटना परेशान करेगा।
क्या उपाय करना चाहिए वृश्चिक वालों को आज? तीन पौधों में जल का अभिषेक करें, पौधों में जल से सींचें। आजकल गर्मी शुरू है तो जितना पौधों को आप जल देंगे आपका बुध उतना शुभ होगा और वृश्चिक के लिए बुध लाभेश होता है। शुभ रंग आपके लिए आज बादामी, भाग्य प्रतिशत तिरसठ। धनुराशि, अनुकूल परिस्थितियां आपके साथ हैं, पढ़ाई अच्छी कर रहे हैं, सुधार के चांसेस बनेंगे, शिक्षा में बड़े फैसले हो सकते हैं। व्यापार अच्छा है, आज मित्र साथ देंगे, बिजनेस में बड़े जो निर्णय हैं काम बन जाएगा। प्राइवेट सेक्टर में जॉब कर रहे होंगे तो जॉब में आज उठापटक रहेगा, जॉब की स्थिति बहुत अच्छी नहीं है। सरकारी क्षेत्र में सब कुछ बहुत सामान्य से बेहतर होगा। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पत्नी और बच्चों के बीच तालमेल बैठेगा, एक दूसरे को सपोर्ट करेंगे। लव लाइफ में आज कुछ मामला हाथ से बाहर जाएगा। स्वास्थ्य के मामले में आज देखा जाए तो जुकाम खांसी की शिकायत रहेगी। धनु राशि वालों को उपाय के तौर पर आज हल्दी का तिलक अपने कंठ पर लगाना शुभ होगा। शुभ रंग आपके लिए आज लाल, भाग्य प्रतिशत पचास। मकर राशि, अवसर अच्छा मिल रहा है तो उसका लाभ आपको आज लेना चाहिए। पढ़ाई में आज कुछ बड़ा हो रहा, अपने आप हो रहा है। मित्रों का भी साथ बना रहेगा। व्यापार हर कदम पर आपके लिए शुभ है। बिजनेस में किसी तरह की समस्या नहीं आएगी। प्राइवेट सेक्टर में कुछ तनाव बढ़ सकता है। सरकारी क्षेत्र को संवारने का प्रयास करें। दाम्पत्य जीवन बेहतरीन, हर कदम पर शुभता, दाम्पत्य जीवन में लाभ के अवसर। लव लाइफ में मामला हाथ से बाहर जा सकता है, समझ कर, सोच समझ कर निर्णय लीजिएगा। स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो आज पेट और लीवर की समस्या हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए अगर आपकी राशि मकर है? आज का दिन बेहतर करने के लिए आपको कच्चे दूध का दान किसी जरूरतमंद बच्चे को करना शुभ होगा। शुभ रंग आपके लिए आज हरा, भाग्य प्रतिशत सत्तावन। कुंभ राशि, 14 अप्रैल शुक्रवार, शिक्षा के लिए आवश्यक अनुभव आप गेन कर लिए हैं, उसका लाभ आप लेंगे। आज पढ़ाई अच्छी चल रही है। व्यापार में स्थितियां थोड़ी सी इधर उधर जाएंगी, बिजनेस में संभालने का प्रयास करें। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए एक अलग लेवल पे ले जा रहा है। सरकारी क्षेत्र की स्थिति सुधर जाएगी। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पत्नी और बच्चों के बीच तालमेल अच्छा बैठेगा। लव लाइफ कुछ अनुकूल करेगा। स्वास्थ्य के मामले में आज किडनी और आंखों की समस्या हो सकती है। कुंभ राशि वालों को उपाय के तौर पर आज किसी जरूरतमंद को जल का दान करें। शुभ रंग आपके लिए आज स्लेटी, भाग्य प्रतिशत छप्पन।
अंतिम राशि मीन। पढ़ाई में आज कुछ अच्छा हो रहा है, शिक्षा गजब का चलेगा। व्यापार अनुकूल है, अवसर अच्छे मिलेंगे। प्राइवेट सेक्टर में कुछ तनाव बढ़ सकता है। सरकारी क्षेत्र में सुधार लाने का प्रयास करें। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, बच्चों का साथ मिलेगा। लव लाइफ में कुछ अनुकूलता प्रतिकूलता हो सकती है। स्वास्थ्य के मामले में लीवर और आंख की समस्या रहेगी। क्या उपाय करना चाहिए? प्रयोग के तौर पर आज मीन राशि वालों को अपने हाथों से किसी बच्चे को कुछ मिठाई आदि देना शुभ होगा। शुभ रंग आपके लिए आज सफेद, भाग्य प्रतिशत इक्यावन। राशियों का हाल बता ही दिया है। बता दें एक बार फिर से कि आज और आप हमसे जयपुर में मिल सकते हैं डिस्काउंटेड फीस के साथ, और कल से फिर आप गाजियाबाद में मुलाकात कर सकते हैं। मिलने के लिए दिए गए नंबर पर nine nine one zero two nine one eight five zero पर व्हाट्सएप करें। आइए आगे बढ़ते हैं और अब बात कर लेते हैं आज दिनांक 14 अप्रैल की सक्सेस की की। आज के सफलता की कुंजी ये है कि सरसों का तेल अपने दाहिने पांव के नाखून पर हल्का सा लगा लीजिएगा और फिर दिन का शुभारंभ करिएगा। दिन अच्छा बीतेगा। चर्चा अब उनकी जिनको आज के भाग्याक्षर का इंतजार है। जानते हैं आज का भाग्याक्षर। मेष, भाक्षर, वृषभ, व मिथुन, थ अक्षर, कर्क, चा, सिंह, प अक्षर, कन्या, वा, तुला, र अक्षर, वृश्चिक, दा, धनु, ग अक्षर, मकर, हा, कुंभ, स अक्षर, मीन, जा। नोट कर लें, सादे चौकोर कागज पर लाल रंग वाले इंक की कलम से अपने पास रख लें। कल जो अक्षर लिया था उसे दो भागों में कर कर किसी पौधे के नीचे अर्पित कर दें। काम पूरा है। आइए अब जान लेते हैं 14 अप्रैल को पैदा हुए लोगों के निमित्त आयुष्मान भव। हार्दिक शुभकामनाएं, wishing you very happy birthday. खूब सेलिब्रेट करें, लेकिन सड़क के बीच में खड़े होकर गाड़ी के बोनट पे केक रख के न काटें, हुड़दंग ना मचाएं। मोहब्बत के साथ आज के दिन जितना हो सके आशीर्वाद जरूर लें। अपने अपने इष्ट का ध्यान करें और बड़ों का आशीर्वाद लेते रहें। क्या उपाय है आज के लिए आपको जो पूरा वर्ष आपके जीवन का चमका देगा? आज वाला वर्ष, आज से एक साल तक तीन सौ चौंसठ दिन जोड़ डालिएगा। दो बरगद के पौधे कहीं लगा दीजिए, प्लस दो लोगों को खाना खिला दीजिए, प्लस तीन लोगों को दवा का दान कर दीजिए, दवा से मदद कर दीजिए। बस इतना कर डालिए। बाकी और जो कर सकते हैं, जो रेगुलर करते हो वो आप करते रहिएगा। आज 14 अप्रैल को जिनकी मैरिज एनिवर्सरी है, दो लोगों को भोजन करा दें, और किन्हीं तीन देवस्थानों पर पीपल का पौधा पति पत्नी मिलकर लगा दें। काम आपका बन जाएगा, पूरा हो जाएगा। हमारी शुभकामनाएं आप सबके लिए। बस आज के खास इस अंक में इतना ही। अनुमति दीजिएगा, कल फिर आएंगे पूरे दिन का हाल लेकर के। कार्यक्रम को आप कितना प्यार देते हैं ये देखने से पता चल रहा है। साठ हजार व्यूज़ फेसबुक पर लगभग ऑन एवरेज आने लगा है। एक बड़ी उपलब्धि है कि हम फेसबुक पर साठ हजार तक लोग देख रहे हैं। हनुमान जी वाला, जब हनुमान जयंती वाला शो तो लगभग अस्सी हज़ार लोगों ने देखा था, ढाई सौ लोगों ने शेयर किया था। ये आपका प्यार है और हमारी नैतिक जो मौलिकता है, जो नैतिकता है ज्योतिष के प्रति, इस विज्ञान के प्रति, पत्थर सत्यानाश करते हैं जो हमने मूल मल, मूल मंत्र दिया है वो आपके जीवन में कितना कारगर है ये आपके कमेंट्स बताते हैं। पूर्वाग्रह दुराग्रह त्याग कर जो सद्भाव से हमारे इस मंच से जुड़े हैं वो क्या कुछ प्राप्त कर रहे हैं ये आप सबको मतलब हम अंदाज़ा लगा सकते हैं। ये प्यार हमारी ताकत है, ये मोहब्बत हमारी ताकत है, इसे हम यूं ही बरकरार रखेंगे। शुक्रिया, नमस्कार।
आचार्य विश्व प्रसिद्ध ज्योतिषाचार्य संतोष संतोषी जी ने अपने तेरह वर्षों के कठोर रिसर्च के बाद आप सबके खुशहाल जीवन के लिए लाए हैं एक अनमोल उपहार, ग्रहदीप। समस्त प्रकृति की शक्ति को अपने अंदर समेटे ये ग्रहदीप आप सबके जीवन में पूरी तरह से खुशियां ला सकता है। कैसी भी दशा, कैसा भी ग्रहों का हो दुष्प्रभाव, बस एक ग्रहदीप आपके जीवन को भर देगा खुशियों से। हर समस्या के लिए अलग अलग ग्रहदीप, जैसे नौकरी के लिए सूर्य ग्रह दीप, व्यापार के लिए बुध ग्रह दीप, संतान के लिए संतान गोपाल, धन हेतु महालक्ष्मी, कर्ज कोर्ट विवाद मंगल ग्रह दीप, मॉडलिंग और एक्ट्रेस बनने के लिए शुक्र ग्रह दीप। तो अगर आपको भी खुशियों की चाह है, मंगवाइए अपना खास ग्रह दीप। दीप एक, खुशियां अनेक।